जनती जे करबो गोरी प्यार में तीन पहले गारंटी देके।
नमस्कार दोस्तों, इस वक्त बिहार में और भोजपुरी के सबसे बड़ा जो गंदगी है वो है चंदन उपाध्याय। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, चलिए हम आपको आगे बताते हैं।
गंदगी को गंदगी फैला के मिटाते हैं तब मजा आएगा।
आप लोगों ने चंदन उपाध्याय का तो वीडियो जरूर देखा होगा। जी हाँ, वही चंदन उपाध्याय जो फोन पर इंटरव्यू लेता है सबका।
त्रिसाकर मधु एक्टर को फोन लगा रहा है, पोर्न वीडियो आया था, देखे थे उनसठ मिनट एकदम बाप रे बाप मजा आ गया था। देखते
जरा हम उसके बारे में आपको बता दें कि ये वही चंदन उपाध्याय है, वही ओछी इंसान है जो कुछ दिन पहले ये कहता था कि हम बिहार में भोजपुरी में गंदगी को गंदगी फैला करके मिटाएंगे।
गंदगी को गंदगी फैला के मिटाते हैं तब मजा आएगा।
तो भाई साहब जरा हमको ये बताइए कि गंदगी मिटाने के लिए गंदगी फैलाया नहीं जाता है, गंदगी मिटाने के लिए सफाई किया जाता है। जब सफाई करेंगे तब गंदगी मिटेगा।
लड़कियों लोगों का मेरा पहला डिमांड है कि आइए मेरे साथ दस गो रील बना के चले जाइए।
ये वही इंसान है जो कुछ दिन पहले मुस्कान के केस में भागते फिर रहे थे, जो मुस्कान को लेकर कह रहा था कि ये बारह तेरह, तेरह साल की लड़की है, इसको भोजपुरी गाने पर वीडियो नहीं बनाना चाहिए, पढ़ाई लिखाई करना चाहिए। तो भाई साहब आप ये बताइए, आप तो उसको ज्ञान दे दिए, लेकिन आपका बुद्धि कहाँ चला गया था कि आप बारह साल तेरह साल की लड़की के साथ खुद वीडियो बनाते हैं? आपके पास तो दिमाग नहीं ना, आपके पास दिमाग अगर होता तो आप तो नहीं करते। ये तो जाहिर सी बात है कि आप खुद वायरल होने के लिए, आप मतलब कंट्रोवर्सी लाने के लिए आप मुस्कान को बदनाम करने के प्रयास कर रहे थे। और आप कहते हैं कि हम लड़कियां हमारे साथ वीडियो बनाना चाहती है, रील्स बनवाना चाहती हैं।
कितना कितना लड़की आती है रील बना के चली जाती है।
मुंह है, मुंह है, देखिए मुंह देखिए, पहले मुंह अपना शकल देखिए।
आप टीपा ले लिया, हम लोग रोड पे भीख मांगे, हम लोग भी इसी में कमाएंगे। आप जब छाती दिखाइएगा तो छाती का वर्णन करके हम पैसा कमाने न बैठे हैं।
खुद ही अश्लील गाना पर वीडियो बनाते हैं आप लोग, आप तो खुद ही अश्लील गाना को प्रमोट करते हैं। और आपके फोन का इंटरव्यू जरा इसके, इनके फोन का इंटरव्यू जरा सुनिए।
डार्लिंग नहीं बोल सकते हैं?
डार्लिंग नहीं बोलिए।
है, तो आपका पति से डिवोर्स हो गया तो डार्लिंग बोल सकते हैं ना? चेहरा।
कहां से भाई साहब, ये एक पढ़े लिखे इंसान की तो ये ऐसी सोच हो ही नहीं सकती है। आपसे बड़ा अनपढ़ गवार तो कोई हो ही नहीं सकता है। मतलब आप बिहार में भोजपुरी के गंदगी को फैलाने की जो प्रयास कर रहे हैं ना, ये ठीक नहीं है, आपको बता दे रहे हैं। वरना आज हम आवाज उठा रहे हैं, कल हमारे जैसे दस आवाज उठाएंगे, परसों एक हजार उठाएंगे, फिर आप कहीं के नहीं रह जाएंगे। इसलिए बता दे रहे हैं, आप बंद कीजिए ऐसी गंदगी फैलाना।